आपने द्रस्यों बता मागिस के राहूल गांदी छे तेहीं सीधा आपने द्रस्यों बतामागिस तो कॉंग्रेस द्रस्यों बता मागिस तो कॉंग्रेस द्वारा पन तैयारी होचे पूर जोस्मा करम आवी छे, वासना पोलीस स्टेशन नी बाहर रस्ताव पर डराव मत ना पोस्तरों लागिया छे, वेलकम राहुल गांदी ना पोस्तरों लागिया छे, एटले के, कोंग्रेस पन पूरी तयारी माँ छे, बिजीतरफ कोई पन अनिचने बना उनोबने, तेने सबस्क्राइब प्रकार राहूल गांदी तो स्वागत था शे क्या सुधी बाहां राहूल गांदी कॉंग्रेस का रले पर पॉहंची जशे नरेंद्र जी राहूल गांदी नूँ संसत्मा जे बाशन हतु त्यार बाद आज समगर विवाद नी शड़ुआत त्यार बाद आज समगर खटना बनी हते त्यार बाद आज गांदी याँ पुहूंची रहा चेंते वोरांवार करी कही रहा चेंए के डरों नहीं अने डराओ पर नहीं आज बाबत नहीं अगर्व प्रकार्नी पूलिस द्वारा करो माँ वी हते त्यार बाद बाद खुब जरूरी हते के कंग्रेस नाजी कारिय करता हो चैंग इस नहीं गुशना माइब दार हो था यह थो तो एमनु जे नेत्रूत वे उचे एक कार्य करता हुनी साथ हे उबूच अ पलिटिकल लड़त मां अने एज बाबत नोएक संदेश आपर मांटे आजे राहूल गांदी यहां पहुंची रहा है चे कॉंग्रेस प्रदेश कार्य पर पहुंचे हैं यह कारिय करता होने मर्शे त्यारबात जे चिला एक वर्ष दर्म्यान राज्य माँ जे बेदर कारी ना कारणे घतनाव बनी चैन सामुहिकम रुत्यूना बनाव बन्या चैने तमाम विक्तिम परिवारों ने पन राहुल गांदी मरवा ना चैनले के एक रि पर देख्ष लाल जी भी देशाये आपने साथे चेमिसाथे वाच्चित करें लाल जी भी कितलों महतों न प्रवसकान के कार्ये करता हूं मां जुस्टों बनी रहो कुप जरूरी छे तम एक तर्फी कामगिरियाना आक्षे पो जरूर करया चे परन्तु साथे जुत जरूरी कारे करता हूं पिल्कुल पर मने जे छेने मारा कारे करता हूं माटे गुजरात ना कॉंग्रेस ना ए जामबाज सिपाईयों ए बबर शेर जेने रहोल जी किया छे मने टला माटे बहु जाम गर्व छे कारण के 32 स्वर्षती साशन नथीं तो एक कॉंग्रेस नों कारे करता ए संघ्यों ना डंडा अने आमना पत्रा जिल्वा माटे छाती आम राखी नों बोरे छे अमारा कॉंग्रेस ना कारे करता हूं चे यह जीत हार कोई माइन आज़ादीना जंग मां 62 वगवगर सत्ता है 62 वर्षत लेड़ा ता अत्यारे पन लड़ी रहा छे कॉंग्रेस ना क अमारा पीडी तो कॉंग्रेस करना कारे करता हूं चे अत्यार लॉक अप मां जाने पाका काम ना कैदी जाने कोई ने मडर करी ने जेल मा गयला हुए यह वो एने सते जे व्यवार थाए छे एने मड़वा जवानू अनने साथे साथे जहां थी नरेंदर भाई देशनी जे अगनी कांट बन्यो ए राजकोट ना पीडी तो आवी नेम केवाना चे के अमे जे मानस ने धारा सप्या बनावीन सीम ने सीम माती पीम नी खुर्सी पर पहुंचाड़ो ए मानस नी पासे टाइम नथी अमारा आसू लुच्वानू अमने यह नी पासे कोई उम्मीद न जरत शरू थेली जो अमरी रहा चे जा भारतिया जनता पार्टी पोताने राम भक्त अथ्वा तो तो त्यों हिंदू समाज ना प्रतिनिदी तरीके पोताने एक्ट्रबलिस करी रहा चे सामे पक्से सिव भक्त राहुल गांदी काल सतीशी पन वारम वार बात करता था एक र रहुल जी ने श्रद्दा चे नालग अलग जिग्याई जी आपन शीव ना मंदीर छे त्या रहुल जी बद्देज गया छे आने शेवी जम विश्णु जम जे चे यहनू बात करे छे ब्रह्मा विश्णु ने महेश चे तो शू चे यह रहुल जी अने कोखत वाद करे चे मून बात ये चे के बहु मोह सत्ता नों के बहु मोह संपती नों नहीं सारो औने येना माटे तमारे शीव जी पासे जवू पड़े के मोह मां थी के मोगत थावू? अने राहुल जी जेछे बद्दाने एच केचे के सत्ता आवे ने जाए संपती आवे ने जाए अन्ते जेछे ए मोहने मोक्ष महत्वनुचेल राहुल जी शिवजी नो संदेश डरो मत डराव मत ए आपपा मागे छे नुमा नुचू कहना कृष्ण ने मानता हुए कोई राम जिमके मने जैश्री राम करता मने सिया राम बोलू गमे काणके राम तो सिता बगर अधूरा छे कष्ण चे राधा बगर अधूरा छे एम आलोको मातर जे पुला पूरुष प्रदान समाधनी जे मानसिकता संगियों मा एकला रेवावाणी पड़ी गई छे ने के बेयानों नाम नहीं बोलवानू सिता जीनु नाम बोले तो एमने मर्चा लागे राधा के रुकमणी नाम बोले तो मर्चा लागे अमें क्रश्ण ने राधा ने रुकमणी नी साथेत जोडिये अमें सिता ने राम ने साथेत जोडिये तो मुकुल वासनिक जी पना त्यार हाल यहां पहुंचया छे तेवों पन आएं आवी चुक्या छे अमने साथे पना वाद्चित करी शूक के तेवों शूकरी कही रहा आजे सवुथी महतोनिवाद एछे के रहुल गांदी थोड़ी जुआर मा गुज़ात आवी रहा छे मु आपको इस प्रकार से रहुल गांदी का दौरे तो आप देख रहे हैं मतलब कितना मोरल बुष्णफ होगा आपके कारिय कताओं का देखिए हम समझते हैं कि रहुल गांदी जी का गुजरात में आना ये सिर्फ गुजरात के लिए ही नहीं तो बलकि पूरे मुल्क की राजनेती के लिए बहुत महतोर रखता है एक तरफ में प्यार का संदेश लेकर मोहबत का संदेश लेकर राहुल गांदी जी ने पूरे हिंदुस्तान को फिर एक साथ मजबूत बनाने का संकल्प लेकर अपने प्रयाश शुरू किये तो दूसरी तरफ नफरत और द्वेश की राजनेती लेकर जिस तरह की राजनेती भरतिय जन्ता पार्टी कर रही है उसके खिलाफ में राहुल गांदी जी का यहां पर एहमदाबाद में आना बहुत महतोर रखता है हम समझते थे कि जिस तरह से 2024 के चुनाओं का परिणाम आया उसके बाद ये नफरत की राजनेती में कहीं पर कुछ तो फिर दुबारा सोच कर यहां भरतिय जन्ता पार्टी आने वाले दिनों में काम करेगी लेकिन ऐसा नहीं हो रहा प्रदेश कॉंगरिस कमेटी के कारिया ले पर यहां एमदाबाद में जिस तरह से भारतिय जन्ता पार्टी के कारिय करताओं ने हमला किया इसका क्या संकेत है क्या लोगों की आवाज दबा देने का आप रहास करेंगे क्या लोग अगर कुछ अपने दिल की बात कहना चाहते हैं तो उन्हें आप रुकना चाहेंगे मैं समझता हूँ कि राहूल गांदी जी के यहां आने से यहां की राजनिती और यहां की सोच पर जबर्दस परिणाम होगा